नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे 2021 Maruti Suzuki Ertiga VXI CNG variant के बारे में। दोस्तों, मार्केट के अंदर एकमात्र ये ऐसी गाड़ी है जो 11 लाख रुपए के बजट में आपको सेवन सीटर तो मिलती ही है, साथ ही साथ आपको ये कंपनी फिटेड सीएनजी में भी मिलती है। इस गाड़ी के अंदर जो खूबियां हैं वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कितनी प्रैक्टिकल ये गाड़ी है। इस गाड़ी की एक शोरूम कीमत है 9.66 lakhs रुपीज़ और न्यू दिल्ली के अंदर ऑन रोड कीमत है इस गाड़ी की 10.82 लाख रुपीज़। इस गाड़ी के अंदर दोस्तों आपको मिलता है 1.5 लीटर का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine जो कि प्रोड्यूस करता है 92 bhp की पावर और 122 nm का टॉर्क। दो एयरबैग, ABS, EBD जैसे features आपको इस गाड़ी के अंदर दोस्तों मिलते हैं और आप देख सकते हैं इंसुलेशन वगैरह एकदम परफेक्ट तरीके से यहाँ पे दिया गया है। इंजन का रिफाइनमेंट लेवल भी काफ़ी अच्छा है। सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी के एक्सटीरियर्स के बारे में। दोस्तों, फ्रंट प्रोफाइल में आप देख सकते हैं आपको गाड़ी के अंदर प्रोजेक्टर हेडलाइट्स मिलती हैं, हाई बीम में आपको हेलोजन मिलता है। कोई भी फॉग लैम्प का ऑप्शन आपको VXI variant में नहीं मिलता है। अगर मैं फ्रंट प्रोफाइल की बात करूं तो आप देख सकते हैं फ्रंट ग्रिल्स यहाँ पे आपको क्रोम फिनिशिंग में मिलती हैं जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है। और दोस्तों एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी इसके बाद ब्रेजा भी सीएनजी में आएगी, लेकिन मुझे लगता है कि ब्रेजा सीएनजी में आने के बावजूद भी वो अर्टिगा जितनी प्रैक्टिकल तो खैर नहीं हो पाएगी। अभी बात करते हैं इसके टायर साइज़ के बारे में। 185/65 R15 यहाँ पे आपको टायर प्रोफाइल मिलती है। फ्रंट के दोनों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं, रियर टायर में आपको मिलते हैं ड्रम ब्रेक्स। बॉडी कलर आपको ORVMs मिलते हैं विद इंडिकेटर्स। इलेक्ट्रिकली आप इनको फोल्ड कर सकते हैं और इलेक्ट्रिकली आप इन ORVMs को एडजस्ट भी कर सकते हैं। बॉडी कलर आपको मिलते हैं गाड़ी के अंदर डोर हैंडल्स। अब दोस्तों मैं आपको कंप्लीट साइड प्रोफाइल दिखा देता हूँ इस गाड़ी की। और इस गाड़ी की जो लेंथ है वो है 4395 mm की और जो गाड़ी की विड्थ है वो है 1735 mm। और अगर मैं व्हील बेस की बात करूँ तो आपको इसके अंदर जो व्हील बेस मिलता है वो मिलता है 2740 mm का व्हील बेस। तो गाड़ी के अंदर जो स्पेस है वो भी अच्छा खासा है। ऊपर रूफ में आपको फ्रंट में मिलता है एक पावर एंटीना। तो फिलहाल दोस्तों ये सारे फीचर्स है साइड प्रोफाइल के। अब चलते हैं इसकी बैक प्रोफाइल की तरफ। तो बैक प्रोफाइल से देखने में आपको गाड़ी कुछ ऐसी लगती है। टेल लाइट्स का डिज़ाइन इंस्पायर्ड है वोल्वो से। मुझे देखने में ऐसा लगता है जैसे वोल्वो से ली गई है। बिल्कुल सेंटर में आपको हाई स्टॉप माउंट लैम्प मिलता है। बैक ग्लास के अंदर आपको कोई भी डिफॉगर वाइपर वॉशर का ऑप्शन जो है दोस्तों वो नहीं मिलता है। टेल लाइट्स आपको एलईडी में मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। और बैक बम्पर के अंदर आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, दो रिफ्लेक्टर्स मिलते हैं। 185 mm की आपको मिलती है गाड़ी के अंदर ground clearance. और दोस्तों इस गाड़ी का जो कर्व वेट है वो है आपका 1235 किलो यानी कि 1235 kg। दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको मिलती है 45 लीटर्स की पेट्रोल फ्यूल टैंक जो कि क्लेम करती है कंपनी इस गाड़ी का 19 के एम पी एल का माइलेज हाईवे के ऊपर और सीएनजी में क्लेम करती है 26 के एम पी एल का माइलेज। फिलहाल इंटीरियर में चलने से पहले आपको इसकी की दिखाता हूँ। दोनों ही आपको रिमोट की मिलती है, दो बटन्स मिलते हैं इनके अंदर, लॉक अनलॉक।
तो अभी गाड़ी को करते हैं अनलॉक और बात करते हैं इसके इंटीरियर के features के बारे में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो ड्राइवर साइड डोर है वो कितना बड़ा है और कितना वाइड ओपन होता है। चारों ही पावर विंडोज़ के यहाँ पे कंट्रोल्स हैं। जो ड्राइवर साइड विंडो है वो आपकी ऑटो डाउन है। नीचे आपको बॉटल होल्डर का स्पेस मिलता है, डोर पॉकेट का स्पेस, स्पीकर मिलता है और दोस्तों ड्यूअल टोन फिनिशिंग में आपको गाड़ी का मिलता है इंटीरियर, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। फ्रंट की जो दोनों सीट्स हैं यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं और जो कि अच्छी चीज़ है। बट जो इस गाड़ी की ड्राइवर साइड सीट है उसमें आपको हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। अब दोस्तों बैठते हैं गाड़ी के अंदर और बात करते हैं इसके और features के बारे में। टिल्ट एडजस्टेबल आपको गाड़ी के अंदर स्टीयरिंग मिलता है दोस्तों। लेफ्ट हैंड साइड पर आपको ऑडियो के कंट्रोल्स मिलते हैं, call connect, disconnect, Bluetooth connect जैसे features. और ड्राइवर के राइट हैंड साइड में यहाँ पर आपको हेडलाइट लेवलर और साथ ही साथ ये बटन दिया गया है जिससे आप अपनी गाड़ी को स्विच कर सकते हैं, चाहे तो पेट्रोल पे चलाएं चाहे आप सीएनजी पे चलाएं। दोस्तों इस गाड़ी की जो Turning Radius है वो 5.2 मीटर्स की है। अब बात करते हैं इसकी एमआईडी के बारे में। आपको एनालॉग एमआईडी मिलती है, लेफ्ट हैंड साइड पर RPM meter, right hand side पे स्पीडोमीटर, सेंटर में एक डिजिटल डिस्प्ले जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि सीएनजी कितनी है गाड़ी के अंदर और पेट्रोल कितना है, साथ ही साथ ट्रिप ए ट्रिप बी जैसे features. ये इस गाड़ी का दोस्तों इंफोटेनमेंट सिस्टम है जहाँ पे आपको चार स्पीकर्स मिलते हैं, रेडियो मिलती है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, ऑक्स कनेक्टिविटी जैसे features मिलते हैं। दोस्तों नीचे आपको मैनुअल एसी मिलता है गाड़ी के अंदर और उसके नीचे 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, एक यूएसबी पोर्ट, एक दोस्तों आपको ऑक्स कनेक्टिविटी के लिए। फ्रंट में आपको कप होल्डर्स मिलते हैं और यहीं पर आपको मिलता है एक 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको day night rear view mirror भी दिया गया है जो कि मैनुअल है। ऊपर रूफ में आपको एक हेलोजन लाइट और को ड्राइवर साइड आपको एक वैनिटी मिरर दिया गया है। अगर मैं बात करूँ ग्रैब हैंडल्स की तो फोल्डेबल आपको दिए गए हैं गाड़ी के अंदर ग्रैब हैंडल्स, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। ड्राइवर साइड आपको सिर्फ मिलता है टिकट होल्डर का स्पेस। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का ग्लोब बॉक्स। तो काफ़ी डिसेंट साइज का यहाँ पे आपको ग्लोब बॉक्स भी मिलता है इस गाड़ी के अंदर। दोस्तों ये सारे features थे इस गाड़ी की फ्रंट के। अभी बात करते हैं इसके फिट एंड फिनिश और क्वालिटी के बारे में। तो इंटीरियर में जब आप बैठते हैं तो काफ़ी फ्रेश आपको फील होगा, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का इंटीरियर है। और आप देख सकते हैं कि रियर सीट के लिए भी एसी वेंट दिए गए हैं जो कि रूफ में माउंट हैं। ये इस गाड़ी का रियर डोर है। यहाँ पे आपको पावर विंडो का स्विच, सिल्वर फिनिशिंग में डोर ओपनर, बोतल होल्डर का स्पेस, डोर पॉकेट का स्पेस। रियर सीट पे भी दोस्तों आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। सेंटर में आपको आर्मरेस्ट मिलता है, बट यहाँ पे आपको कोई भी कप होल्डर्स का स्पेस नहीं मिलता है। और ये जो सेकंड रो की सीट्स हैं इनको आप रिक्लाइन भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। रियर सीट पे दोस्तों आपको आर्मरेस्ट भी दिया गया है, बट उसके अंदर आपको कोई भी कप होल्डर्स का स्पेस जो है वो नहीं मिलता है। ये इस गाड़ी का यहाँ पे आपको रूफ में एसी मिलता है। साइड में आपको कंट्रोल्स भी दिए गए हैं जहाँ से आप इसकी स्पीड जो है वो घटा और बढ़ा सकते हैं। अभी बैठते हैं गाड़ी के अंदर और मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरी हाइट के अगर सेम बंदे आगे पीछे बैठेंगे तो कितना स्पेस मिलेगा। मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच है। ड्राइवर साइड सीट अभी मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है, तो मुझे आराम से यहाँ पे तीन इंच का स्पेस जो है वो अपने घुटनों के आगे मिल रहा है। और दोस्तों 12 वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट भी आपको रियर में मिल जाता है और अंडर थाई सपोर्ट भी इस गाड़ी की रियर सीट की ठीक है।
फोल्डेबल आपको रियर में मिलते हैं ग्रैब हैंडल्स, जो कि आपको दोनों ही साइड मिल जाते हैं और ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब जो इस गाड़ी की मुझे रियर सीट की सबसे अच्छी बात लगी वो ये है कि आप इसका कंफर्ट अपने हिसाब से कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो रियर सीट है उसमें रिक्लाइन एंगल आपको दिया गया है। पीछे आपके दो अडल्ट और एक छोटा बच्चा आराम से बैठ पाएंगे। मैं ये नहीं कहने का कि यहाँ पे तीन अडल्ट बैठेंगे, क्योंकि गाड़ी की जो विड्थ है वो नॉर्मल है। अभी अगर आपको थर्ड रो एक्सेस करनी हो इस गाड़ी की तो आपको ये सेकंड रो की जो सीट है ये फोल्ड करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप इसकी थर्ड रो एक्सेस कर पाएंगे। तो जो इसकी थर्ड रो की सीट्स हैं एक बार मैं आपको वो दिखा देता हूँ। फिफ्टी फिफ्टी स्प्लिट में वो दोनों सीट्स हैं, वहाँ पे भी आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं दोस्तों, और दोनों ही साइड आपको बॉटल होल्डर का भी स्पेस यहाँ पे रियर में दिया गया है। और जो थर्ड रो की सीट्स हैं आप देख सकते हैं गिलास एरिया भी काफ़ी बड़ा है वहाँ पे, तो क्लास्ट्रोफोबिक आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा बैठने के बाद। थर्ड रो में आपको मिलते हैं फिक्स ग्रैब हैंडल्स और रूफ में मिलती है आपको एक हेलोजन लाइट। तो दोस्तों अभी मैं आपको क्या करके दिखाऊंगा कि इस गाड़ी की सेकंड रो और थर्ड रो की सारी की सारी सीट्स आपको फोल्ड करके दिखाऊंगा और फिर आपको पता चलेगा कि अगर आप इस गाड़ी के अंदर अपना कोई सामान वगैरह भी कैरी करना चाहते हैं, कोई लगेज आपको इधर उधर करना है, तो ये गाड़ी आपके लिए कितनी प्रैक्टिकल हो सकती है। तो जब आप इस गाड़ी का बूट ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका सीएनजी सिलेंडर जो है वो इंस्टॉल है और ये जो सीएनजी सिलेंडर है इसके अंदर आपकी मैक्सिमम सर्दियों के अंदर साढ़े आठ किलो तक गैस आती है दोस्तों। तो अभी आप देख सकते हैं जो थर्ड रो है और सेकंड रो की सीट्स है वो मैंने कंप्लीट फोल्ड कर दी है। तो आप देखिए कि जो बूट स्पेस है, मेरा आइडिया ये है कि लगभग 800 लीटर के आसपास ही आराम से यहाँ पे कन्वर्ट हो जाता है। तो उस हिसाब से अगर आप दो पैसेंजर कहीं जाते हैं और आपका काफ़ी सारा सामान है तो आप आराम से इसमें रख सकते हैं। इवन अगर आप कहीं घूमने जाते हैं और सिर्फ दो बंदे हैं तो पीछे आराम से इसमें अपना बेड बना के सो भी सकते हैं, अगर आपको कहीं होटल मिलने में दिक्कत हो रही है। तो दोस्तों मैं ये कह रहा था वीडियो के शुरुआत में कि ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल है, चाहे आप इसको फैमिली के हिसाब से यूज़ करें, चाहे नॉर्मल अपने किसी भी काम में आप इसको ले सकते हैं। और अच्छी बात यह है कि सीएनजी में आती है और अभी इंडिया के अंदर आपको मालूम ही है कि पेट्रोल के प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। सीएनजी अभी भी पेट्रोल से हाफ रेट में है और सीएनजी गाड़ी का जो माइलेज है पेट्रोल के मुकाबले वो दुगना है बिल्कुल। तो सीएनजी गाड़ी आपके लिए हर तरीके से किफ़ायती है। तो अर्टिगा एकमात्र ऐसा ऑप्शन है मार्केट के अंदर। दोस्तों अगर आप अर्टिगा के बारे में और भी ज़्यादा डिटेल चाहते हैं, मतलब इस गाड़ी का ओनरशिप रिव्यू जानना चाहते हैं या इस गाड़ी का tank to tank mileage test जानना चाहते हैं, या आप इस गाड़ी का देखना चाहते हैं सीएनजी के अंदर ड्राइव रिव्यू, तो वो सारी वीडियोस मेरे चैनल के ऊपर अपलोड हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको उन सभी वीडियोस के लिंक दे दूंगा, तो आप कंप्लीट जानकारी और भी डिटेल में इस गाड़ी से रिलेटेड देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर बात करूं मैं इस गाड़ी के बारे में कि 11 लाख रुपए में लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि इस गाड़ी को लेने में नुकसान क्या है, क्योंकि बिल्ड क्वालिटी के मामले में भी इस गाड़ी के 3 स्टार हैं, तो बिल्ड क्वालिटी भी इसकी अच्छी है, स्पेस भी अच्छा है, माइलेज में भी बहुत अच्छी है, हर तरीके से दोस्तों ये गाड़ी प्रैक्टिकल है। तो अगर आप भारत के किसी भी कोने से इस वीडियो को देख रहे हैं और आप कहेंगे कि हमारे शहर के अंदर तो इतना प्राइस है, इतना प्राइस है, तो कहीं पे कम भी हो सकता है, कहीं पे ज़्यादा भी, बट मैक्सिमम मैं ये मान के चल रहा हूँ कि 11 लाख रुपए में तो आपको किसी भी स्टेट में, किसी भी सिटी में ये गाड़ी मिल जाएगी।
तो दोस्तों, मैंने जैसा कि पहले कहा, मार्केट के अंदर इकलौता ऑप्शन है ये गाड़ी इतने बजट के अंदर जो कि इतने सारे features और इतनी किफ़ायती है। तो फिलहाल दोस्तों, आज की वीडियो में यही सब बातें थी। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you very much.